हथौड़ी भी जो है वो अलग-अलग प्रकार की है। अब थोड़ा सा ये भी आपको पता होना चाहिए, तभी तो जो आपका स्किल का जो लेवल कब बढ़ेगा, जब हथौड़ी की पहचान कर सकें। तो ये आपके पास में हथौड़ी दे दी, माना कि ये हथौड़ी आपके पास में, इसका पूरा नाम क्या है भाई? बॉल पिन। तो hammer खाली इतना कह दिया है, इससे काम नहीं चलेगा। अब मैं ये बॉल पिन hammer जैसे है, एक दूसरी बॉल पिन और लाता हूँ, ठीक है। चलो अभी एक बार ये, ये क्या है? क्रॉस पिन hammer, क्योंकि आपने ये क्रॉस देख लिया। फिर इसको क्या बोलेंगे? ये भी क्रॉस पिन है। फिर आप हथौड़ी ये मांगोगे ना मैं ये दे दूं या ये मांगोगे ना ये दे दूं, तो फिर hammer के साथ और क्या चाहिए? साइज। तो ये साइज में क्या आएगा? वजन आता है। तो ये जो क्रॉस पिन hammer है ये 115 ग्राम कहोगे तो ये इस टाइप की आएगी। तो इसमें क्या होता है, हथौड़ी के साथ उसका वजन भी होना चाहिए। क्रॉस पिन या बाल पिन, जैसे क्रॉस पिन कह दिया आपने, चलो भैया आपने ये पिन पहचान ली, चलो इतने तो जानकारी है कि आपने क्रॉस पिन, अब बना तो सकते हो ना, चित्र बना लोगे। फाइनल एग्जाम में पिछली बार आया था ये, एक बॉल पिन hammer का चित्र बनाओ, तो बन नहीं पाया था, तो चित्र नहीं बना पड़ा। बॉल पिन क्या होता है? तो ये गोल मुंह वाली, जब बॉल पिन hammer है तो गोल पिन, ये तो ठीक है, आपने ये पिन और ये फेस देख लिया, ये देख लिया। अगर मान लो इसका भाग है, मानना है कि एक क्वेश्चन ऐसा आया, ठीक है, तो हथौड़ी के भी तो भाग पूछ लिए तो आप क्या करोगे? हथौड़ी के भाग पूछ लिए तो ये आपका इसका चिक होता है, है ना, ये इसका फेस हो गया, ये फेस, ये पिन, ये आई होल जहां से हैंडल लगता है, और ये चिक हो गया। तो भाई औजार हैं तो औजार में ये क्वेश्चन भी तो आ सकता है कि एक चित्र आपको दे दिया और इसमें इस भाग का नाम बताइए इस औजार का, तो औजार का भी इंट्रोडक्शन सही ढंग से होना चाहिए। अगली जो hammer है ये, ये क्रॉस पिन नहीं है भाई, ये क्लॉ hammer है, क्लॉ hammer है, ये क्लॉ hammer है, इसका नाम है क्लॉ hammer. ये कील निकालने के काम आ जाएगा, ये कारपेंटरी में एक काम आता है, है ना। ये क्लॉ hammer हो गया, ये तो फेस है ही है, पीछे ये जो बना हुआ है तो इसका नाम क्ला hammer हो गया। अब क्ला hammer कहेंगे तो, या claw hammer, C L A W, claw hammer. और एक और ये mallet hammer, ये है mallet, कहाँ उपयोग होता है इसका? तार को कूटने के बाद मोटर वाइंडिंग करते हैं उस समय कोयलों को सेट करने या कोई शीट मेटल का काम करना हो, चद्दर का, तो उसके लिए काम आता है। कि ये तो पीवीसी mallet हो गया, एक वुडन mallet भी होता है, वुडन mallet तो था ना, वुडन mallet भी है, उसमें वुडन mallet पड़ा था, इसमें एक पड़ा हुआ है कि वुडन mallet इसमें ऊपर ऊपर होगा शायद, इसमें ऊपर ऊपर वुडन mallet है, तो लकड़ी का भी आता है और ये प्लास्टिक का भी आता है। ये आ गया आपका। अब पहचान सकते हो? हाँ, तो ये ऐसा एक चित्र जैसे आ गया mallet. अब mallet का ये बनाना हो तो ये वुडन mallet, इसका उपयोग कहाँ होता है? फिर ये भी तो होगा क्वेश्चन, ये भी तो आ सकता है कि mallet का उपयोग कहाँ करते हैं? शीट मेटल वाइंडिंग में तो करते हैं, फिर शीट मेटल जो काम करते हैं, sheet metal, sheet metal, sheet metal नाम समझते हो? चद्दर, चद्दर हो गए, धातु की चद्दर का जो काम करते हैं वो काम भाई electrician में क्या काम पड़ता है भाई? electrician में ये आपको बताया कि भाई N S Q F level पाँच, नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क, आपका लेवल पाँच करना है तो सारे औजार का पता होना चाहिए, सारी चीज़ें आप काम करना जानना चाहिए। ऐसा नहीं कि मान लो आपको कहीं काम कर रहे हैं और बोर्ड छोटा पड़ गया या बोर्ड टूट गया तो बोर्ड को रिपेयर करना है तो सुथारी काम भी करना है, कारपेंटरी का काम भी करना है। अगर कहीं किसी मशीन का ढक्कन वगैरह है टूट गया है, आपने शीट लेकर के उसको बेंड करके उसका ढक्कन भी बनाना है, बॉक्स भी बनाना है, तो मतलब शीट मेटल का काम भी आपको करना है। शीट मेटल का काम मतलब चद्दर का टुकड़ा लेके जैसे डब्बा बनाते हैं ना, डब्बा, माना कि कोई ऐसा काम है अपना, कोई मशीन का टर्मिनल बॉक्स है वो टूट गया या कहीं गुम गया या दूसरा आ गया, आपने नया बनाया तो फिर उसमें एक बॉक्स आपको बनाना है, चद्दर आपके पास में है, शीट, शीट को मोड़ना है, काटना है, उसका जॉइंट लगाना है, उसको सीधा करना है, तब जाके ये mallet का उपयोग होता है ये वाला। तो क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि भाई mallet का उपयोग कहाँ होता है, तो शीट मेटल में। अगला जो औजार है आपका स्पैनर बता ही दिया आपको। फिर चीजल मतलब छेनिया, छेनी वैसे जनरली ज़्यादा तो नहीं आती है, दो प्रकार की आती है। एक तो फर्मर चीजल होती है, फर्मर मतलब लकड़ी का काम करने के लिए, जो आपको बोर्ड वगैरह छीलना ही है, आ जाओ, बोर्ड वगैरह छीलना है, उसमें खड्डा करना है या इसका कोई काम करना है तो फर्मर चीजल। फर्मर चीजल ये इस टाइप की आएगी, तो इसमें एक तरफ धार रहेगी, एक तरफ रहती, एक तरफ फ्लैट, एक तरफ धार ऐसे तिरछा रहेगा, एंगल बना रहता है। अब इसकी जो साइज आती है वो चौड़ाई से आती है, ये जैसे इसकी चौड़ाई है, अब इसकी चौड़ाई जो है ये, ये जो विड्थ है, ऐसा नहीं कि ये चीजल का नाप ऐसे नहीं लेंगे, चीजल ऐसे नहीं आएगी, चीजल का जो नाप होगा वो ऐसे, इसकी चौड़ाई से। ये कितने एम एम की है? बीस एम एम है ये, ऐसे इसके जो चौड़ाई है इसके आधार पर आएगी, एक इंची डेढ़ इंची, ऐसे आप इंच में जाओ तो ये है। और चीजल लकड़ी का काम करने के लिए फर्मर, ठीक है, इससे लोहा वगैरह काटना नहीं, दीवार में खड्डा नहीं करना है, उसके लिए आपको दीवार में नहीं खड्डा करना है तो कोल्ड चीजल, ये कहते हैं कोल्ड चीजल, कोल्ड मतलब दीवार में खड्डा करने के लिए, ठीक है, दीवार में खड्डा करना हो कोई लोहा वगैरह काटना हो तो उसके लिए। और ये कोल्ड चीजल जो आएगी ये भी इसकी चौड़ाई और इसकी लंबाई भी साथ में आ जाएगी। कोल्ड चीजल में आपको हथौड़ा ऊपर से मारते हैं ना, अब इसमें जो हथौड़ा ऊपर से मारते हैं तो ये हैंडल ऊपर से है, ये तो फर्मर चीजल है लकड़ी के काम के लिए। ये कोल्ड चीजल दीवार में या लोहा काटने के लिए, ठीक है, ये चीज़ समझ गए। अब आगे कुछ आपको काम करना है, कोई सुथारी का काम करना है तो 90 डिग्री एंगल पे लकड़ी वगैरह है कि नहीं है, तो ये देखने के लिए इसको बोलेंगे आप ट्राई स्क्वायर। ये हो गया आपका ट्राई स्क्वायर या गुनिया, ठीक है ना, ट्राई स्क्वायर। इसकी साइज भी इसकी ब्लेड से होगी। ये ट्राई स्क्वायर कितने का है, तो आप जैसे ये यहां से देख लिया डेढ़ सौ एम एम का, ये ट्राई स्क्वायर यहां से एक साइड देख लेंगे, यहां से नहीं, इसकी एक ब्लेड देख लेंगे ऐसे। ये यहां से देख लिया आपने, ये डेढ़ सौ, ठीक है, ये 90 डिग्री होना चाहिए। तो कोई चीज़ 90 डिग्री पर आपको काम में लेता तो ट्राई स्क्वायर काम में लेंगे। अब आगे कुछ और भी औजार हैं, file, रेतियाँ घिसने की, घिसने की रेतियाँ है ना, लकड़ी वगैरह छीलना है तो रास्प कट file होगी है, वुड रास्प कट file. इसमें बहुत मोटे मोटे दांते हैं, लकड़ी छीलना, प्लास्टिक छीलना है या कोई रबड़ वगैरह छीलना है, रबड़ रबड़ छीलना है, जैसे आप गाड़ी का ट्यूब वगैरह होता है पंचर निकालता है तो वो करते हैं ना, ये ये file लेते हैं काम में। पता होगा आपने देखा भी होगा, लेकिन पता नहीं कि इसका टेक्निकल नाम क्या है, तो इसको वुड रास्प कट file कहते हैं। ये रबड़ या लकड़ी छीलने के काम आता है। अब उसमें आप ये वाली स्मूथ file या सेकंड कट लेके जाओगे तो ये नहीं काम का, वहाँ तो छिलेगा ही नहीं। तो ये फाइलें जो दूसरी हैं आपकी, ये सेकंड कट, फिर इसमें एक आती है बास्टर्ड, एक आती है स्मूथ, और ये रास्प कट। ये दांतों के आधार पर, दांतों के आधार पर हो गया। फिर उसके बाद फिर इसमें भी file में भी क्या है कि आकृति के आधार पर भी, आकृति के आधार पर ये तो आपका हो गया फ्लैट file, चपटी है ना, ये फ्लैट हो गया, फ्लैट file हो गया। एक आएगी ये, ये अर्ध गोलाकार है, आधा राउंड है, हाफ राउंड, ये आकृति के आधार पर हाफ राउंड। फिर एक राउंड भी आती है, एक त्रिकोणी भी आती है, उसे ट्रेंगुलर कहते हैं, त्रिकोणी वाली ट्रेंगुलर, वो भी नीचे पड़ी है। और एक राउंड आती है गोल, एक हाफ राउंड। तो हाफ राउंड ये आकृति के आधार पर हाफ राउंड भी है, राउंड भी है, ट्रेंगुलर भी आती है, स्क्वायर भी आती है और ये फ्लैट भी आती है। तो ये तो आपके हो गए फाइलों की आकृति के आधार पर नाम अलग अलग हो गया। दांतों के आधार पर ये रास्प कट है, स्मूथ है, सेकंड कट है, बास्टर्ड है, ये दांतों के आधार पर हो गया। तीसरा होता है लंबाई के आधार पर, लंबाई भी इसमें लिखनी पड़ेगी। तो सारी चीजें लिखनी है। आपका नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क मतलब एनएसक्यूएफ लेवल ऊंचा करना है तो सारी चीज लिखनी पड़ेगी। मतलब इसमें एक तो आकार भी लिखना है, फ्लैट file, स्मूथ चाहिए वो सेकंड कट, बास्टर्ड या ये कट भी लिखना है, साइज लंबाई यहाँ से, ये लंबाई कितनी है ढाई सौ, दो सौ पचास एम एम। तो आपको 250 की file इतनी छोटी भी आएगी, 150 की भी आती है, 200 की भी आती है। तो आपको लंबाई भी लिखनी है, आकार भी लिखना है और इसके दांतों की साइज भी लिखनी है, तीनों चीजें लिखनी पड़ेगी। सपोज करो मान लो कि ये file है, इसका पूरा नाम आपको लिखना है, पूरा नाम लिखना है तो इसके तो पहले तो अपन साइज लिखेंगे 250 एम एम। 250 एम एम खाली लिखने से काम नहीं चलेगा, इसके साथ क्या लिखना पड़ेगा, सेकेंड कट, सेकेंड कट मतलब कट के आधार पर, और फ्लैट ये भी लिखना पड़ेगा, 250 फ्लैट सेकेंड कट file. कुछ औजार जो आपके वर्कशॉप में जो काम में आते हैं, कार्यशाला में वर्कशॉप के जो काम में आते हैं, जैसे नापने के हैं, मार्किंग करने के हैं और चूड़ी बनाने के हैं, तो ये अलग-अलग कुछ औजार हैं नापने के। जैसे आपके सबसे पहले आप मान लो आपको वायर गेज नापना है, वायर का गेज जो सबसे इम्पोर्टेंट है electrician में, तो गेज वैसे आप माइक्रोमीटर से भी नाप सकते हैं और दूसरा एक वायर गेज से भी नाप सकते हैं। तो वायर गेज इस टाइप का होता है। अब इसको नापते कैसे हैं, नापने का तरीका, मेथड क्या है इसका। अब ऐसा नहीं कि आपको ये यहाँ पर जो छेद दे रखे हैं ऐसे इन छेदों में नहीं लगाना। इसमें क्या है, यहाँ पर दो छेदों के बीच में ये गैप है अलग-अलग, है ना, तो आपको वायर छीलना है, इंसुलेशन ऊपर का हटा देना है। उसके बाद इस वायर गेज में जहां ये आगे से ये कट लगा हुआ है उस कट में आसानी से जाना चाहिए, न कि ये ढीला भी ना हो और टाइट भी ना हो और आसानी से चला जाए। ये कंडीशन है इसकी, ये आसानी से इसमें चला जाए। जैसे ये इसमें नहीं जा रहा है, इसमें ये इसमें आसानी से ये जा रहा है। ऐसा नहीं कि फिर ये आपका ये इसका गेज ये, ये बहुत ढीला है, ये इसका गेज नहीं है। और जिसमें ये फिक्स जाए, आप ऐसे बढ़ते हुए उल्टे क्रम में जाएं, जहां आपका स्लॉट का जो दोनों के बीच में स्लॉट में जो दूरी कम है उसमें जा करके देख लेना कि जहां पर इसका एकदम फिक्स साइज़ है जिसमें ये वायर आपका जा रहा है वो छीलने के बाद, ऐसा नहीं कि ये यहाँ जो छेद है तो छेद में, ये तो क्या है कि तार को इसमें से ऐसे पिरो करके और आसानी से चला जाए तो फ्री, फ्री करके और निकालने के लिए है। तो जिस स्लॉट के अंदर, जिस खांचे के अंदर आपका तार प्रॉपर बैठ जाता है, उस तार का जो गेज होगा वो यहाँ लिखा रहेगा, यहाँ प्रिंटेड है तो वो गेज यहाँ लिखा हुआ है। और इसका अगर डायमीटर नापना चाहते हैं, डायमीटर इस मतलब तार हमेशा गोल होता है तो इसका जो व्यास होगा, व्यास वो यहाँ लिखा रहेगा। एक तरफ व्यास लिखा हुआ है और एक तरफ इसका गेज लिखा हुआ है। तो वायर का गेज, ये स्टैंडर्ड वायर गेज, जिसमें ये जो स्लॉट जो बना हुआ है, ये स्लॉट के अंदर तार को ऐसे लगा के देखना है, जहां एकदम एग्जैक्ट चला जाए वो उसका तार का गेज होगा। ठीक है, समझ गए ना? तो वायर गेज से ये नापना। अगर मान लो पतला तार है और पतले में आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि ये इसमें भी आसानी से जा रहा है, इसमें भी जा रहा है, अब इन दोनों में कंफ्यूजन है, कंफ्यूजन दूर करने के लिए क्या करेंगे, माइक्रोमीटर लेंगे। माइक्रोमीटर तो है ना, स्क्रू गेज, माइक्रोमीटर आपको दे रखा था। माइक्रोमीटर से इस तार का व्यास नापेंगे एमएम में, मिलीमीटर में, इसका एमएम वाला है ना, हाँ एमएम, ये इंचेज वाला है, इंचेज है, इंचेज है, एमएम वाला है, एमएम वो उनके पास में है। चलो ठीक है, वो माइक्रोमीटर जो अभी ये तो इसमें दो तरह के आते हैं, माइक्रोमीटर भी एक इंचेज वाला है, एक एमएम वाला है। स्क्रू गेज आपने देख रखा होगा, है ना, इसमें ये पीछे जो है वो रेचिट होता है, तो आपको इस भाग के अंदर इसको खोलना, ये थिम्बल है, थिम्बल को आप खोलें और इस भाग में ऐसे आप रख करके, और इसका एक तो वृत्ताकार पैमाना होता है और एक मुख्य पैमाना होता है, एक वृत्ताकार पैमाना और मुख्य पैमाना। इससे आप मुख्य पैमाने में और वृत्ताकार पैमाने का नाप लेकर के, और इसकी सारणी होगी, वो आपकी किताब में दे रखी है। वो सारणी के बिना तो अपन सारणी पूरी याद भी नहीं करनी है, और भी जैसे याद भी नहीं है तो जनरली जैसे 19 गेज का वायर है तो उसका एक एम एम होता है, तो एक, एक एम एम है तो 19 है, और पॉइंट नाइन वन है तो 20 गेज का है, पॉइंट एट वन है 21 गेज का है। ऐसे यहाँ पर एक चार्ट भी था, वो कहीं इधर उधर मिसप्लेस हो गया। बाकी एक जो चार्ट देख करके फिर आपका गेज निकाला जाता है। अगर मान लो कोई बारीक तार है उसका गेज निकालना है तो, जैसे अगर आप मोटर वाइंडिंग करते हैं तो उसमें सुपर इनेमल्ड कॉपर वायर होता है, तो उसके ऊपर इनेमल्ड जो वार्निश है उसको हटाना पड़ता है जला करके, फिर उसमें जो एक्चुअल कंडक्टर है इंसुलेशन हटाने के बाद तार को एकदम सीधा कर देना है, और इसका जो जा है इसको जबड़ा बोलते हैं, तो इसमें ये इसको ऐसे लगाना है इसको। लगाने के बाद इसका वृत्ताकार पैमाना और मुख्य पैमाने का मान पढ़ के इसकी रीडिंग देखना है और वो आएगा इस तार का डायमीटर, व्यास आ जाएगा मिलीमीटर में। उस व्यास के आधार पर आप गेज की गणना करेंगे। अगर बारीक तार है या आपको इस, इस गेज में कहीं कंफ्यूजन होता है तो, और मोटा तार है तो गेज से मालूम पड़ जाएगा, पतला तार है तो माइक्रोमीटर से मालूम पड़ जाएगा। तो ये तो हो गया आपका तार का गेज नापना, ठीक है, कर लोगे? इसकी लाएगी थोड़ी बहुत तो, है ना। अब अगला जो है एक फीलर गेज होता है। अभी इसका उपयोग तो आपके सेकेंड ईयर में आएगा। ये फीलर गेज में अलग-अलग पत्तियां हैं, ये ऐसे अलग-अलग, इसमें भी अलग-अलग मोटाई की है ये, इसमें एक पतली है, एक मोटी है, एक और मोटी है, यूँ अलग-अलग। इसका उपयोग कहाँ होता है? इसका उपयोग जो होता है आपके मोटर और जनरेटर का जो सेट है, एमजी सेट देखा है ना, या इस वर्कशॉप में है मोटर जनरेटर का सेट, तो उसमें दोनों का बैलेंस बराबर होना चाहिए, दोनों की जो पुली का जो बैलेंस है, क्योंकि ये जो रोटेटिंग पार्ट है, जैसे मोटर जैसे घूम रही है, एक मोटर थोड़ी सी यूँ टेढ़ी होगी, एक सीधी मोटर है, एक टेढ़ी है एक सीधी है, तो इस प्रकार से होगा। तो फिर वो जैसे ही मोटर रोटेट करेगी तो ये सॉरी जो उसको जो पुली है वो टूट जाएगी, इसकी कपलिंग टूट जाएगी। कपलिंग जो कहते हैं ना, दो मशीनों को जोड़ के रखना, एक मशीन से पावर आ रही है, दूसरी मशीन में जा रही है, मोटर से पावर आ रही है, जनरेटर में जा रही है, तो मोटर के साथ जो जनरेटर की जो कपलिंग है, दोनों की पुलियां जोड़ के रखी हैं, वो बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए, उसमें गैप कम ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। अगर मान लो एक में जैसे दो एम एम का गैप है तो चारों ओर गैप बराबर बराबर मेंटेन करना, ठीक है। ये स्पेस देखने के लिए फीलर गेज बोलते हैं इसको, ठीक है। वैसे ज़्यादातर तो ये ऑटोमोबाइल में ज़्यादा काम आता है, उसमें पिस्टन वगैरह ऊपर नीचे होता है, लेकिन अपने यहाँ electrician में जो मोटर जनरेटर सेट है उसमें कपलिंग और उन दोनों का अलाइनमेंट करना, मतलब सम, समान जो लेवल रखने के लिए उसमें ये फीलर गेज का उपयोग होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका गेज। दूसरा आपका आता है मार्किंग करने का, क्योंकि आपको जो है वो electrician के साथ साथ कारपेंट्री है और शीट मेटल है या फिटर का भी काम करना है, तो फिटर का भी काम करना है तो उसमें जैसे मान लो कोई ब्लॉक वगैरह उसके ऊपर मार्क करना है, मार्क करने के लिए एक होता है आपका scriber. ये scriber कहलाता है। इसमें ये ग्रिपिंग है पकड़ने के लिए, आगे का पॉइंट है जब वो नुकीला होता है, ये पॉइंट आपका पॉइंटेड है, डबल एंडेड। इस scriber का नाम है डबल एंडेड scriber. पिछले बार एग्जाम में ये चित्र आया था इसका, scriber का चित्र बनाइए।
तो scriber का चित्र अगर आपको ये scriber ध्यान में है तो इसको scriber कहते हैं। ये फिगर आप ध्यान में रखना है। एग्जाम में, ड्राइंग में ये फ्री hand tool के जो चित्र बनाना है तो आप ये बनाने पड़ेंगे। ये दस नंबर का एक क्वेश्चन आता है, electrician के औजारों का फ्री हैंड स्केच बनाओ। तो ये ध्यान रखना है कि आपको scriber इस टाइप का होता है। ये मार्किंग करने के लिए शीट, जैसे मान लो आपको मैंने पहले बताया कि शीट मेटल में आपको कोई डब्बा वगैरह बनाना है, किसी मशीन का टर्मिनल बॉक्स टूट गया, आपको चद्दर पड़ी है, मोड़ के आपको बनाना है, तो कहाँ से मोड़ना है, निशान लगा दिया चद्दर के ऊपर, तो इतना भाग आपको मोड़ करके और बॉक्स टाइप बनाना है, तो उसके लिए आपको ये scriber है वो शीट के ऊपर निशान बनाने के काम आएगा। एक होता है अगर मान लो फ्लैट है, कोई मशीन की प्लेट वगैरह टूट गई है, या जैसे अभी कपलिंग वगैरह कह रहे थे, कपलिंग में कोई ऐसे पंच करना है, पंच, तो center punch होता है, ये center punch है। जहां आपको ड्रिल करना हो तो ड्रिल मेटल में अगर ड्रिल करना हो तो center punch का उपयोग करते हैं। तो ये center punch इस टाइप का होता है, ठीक है ना। तो center punch ये आपने देख ही लिया कि इस टाइप का है। और ये मेटल में पंच करने के लिए जहां आपको ड्रिल करना है वहां पहले पंच करेंगे, तभी आपका प्रॉपर ड्रिल उसी जगह होगा। तो जहां आपको ड्रिल करना है, नहीं तो फिर वो टेढ़ी मेढ़ी जगह हो जाएगा, आपका लेवल सही बैठेगा नहीं। तो मशीन का कोई पार्ट्स वगैरह कहीं टूट गया है, दोबारा बनाना है, तो लोहे का फ्लैट लेकर के उसके ऊपर एक center punch से निशान लगा दिया, वहाँ आपको ड्रिल जितना चाहिए उतना ड्रिल कर लिया, ठीक है। तो center punch का उपयोग है वो उसके लिए हो गया। अब कुछ जैसे लकड़ी में छेद करना है तो ये जिमलेट हो गया, लकड़ी में छोटा सा छेद करना है, जैसे मान लो बोर्ड वगैरह आपको वायरिंग करते हैं, कोई ड्रिल मशीन वगैरह नहीं मिले आपको, तो ये हैंड हाथ से कहीं करना है तो ये जिमलेट, जिमलेट बोलेंगे इसको। आगे से पॉइंटेड है, छेद में ऐसा फंसा है, इसको घुमाते रहो, और ये छोटे छेद करने के लिए, बोर्ड बनाने के लिए, छोटे छेद करने के लिए। और इसका जैसे एक तो ये ड्रिल, हैंड ड्रिल भी आती है, इलेक्ट्रिक ड्रिल भी है अपने पास में, इलेक्ट्रिक ड्रिल तो दे रखी है, शायद पहचानते भी होंगे सभी। ये आपकी हैंड ड्रिल है, तो जैसे इसको ये हाथ से घुमाना, तो आपके ये इसको आगे का हिस्सा है उसको चक बोलते हैं, इसमें आपको ड्रिल बिट लगानी है, बिट कहते हैं उसको, पाना, जैसे जनरल भाषा में उसको पाना कह देते हैं। ड्रिल बिट, अपन आप टेक्निकल आदमी हो, N S Q F level में जा रहे हो, नेशनल स्किल, तो आप इसको बिट कहेंगे, और इस औजार को भी हैंड ड्रिल कहेंगे। और हैंड ड्रिल में भी ये ऊपर से यूँ दबाने का है तो ड्रिल हैंड ब्रेस्ट हो गया, मतलब ऐसे दबा के करना है, ऐसे छाती से इसको दबाते हैं तो, तो ड्रिल हैंड ब्रेस्ट है ना। तो ये ऐसे, ये क्लॉकवाइज ऐसे, तो ये हैंडल है, इसको घुमाते जाओ तो ये आपकी ड्रिल हो जाएगी। तो ये आपका हैंड ड्रिल मशीन हो गई, ठीक है। और लकड़ी का काम करने के लिए आपको ये अगर कील वगैरह ठोकते हैं निकालने के लिए, तो इस औजार का नाम क्या है?
पहले बताया नहीं, पिंसर, पिंसर कहेंगे। अब आपको बोलोगे पिंसर, तो पिंसर थोड़ा सा ये ध्यान में कि कील निकालने वाला जो है उसको पिंसर कहते हैं। तो ये पिंसर, क्योंकि आपको वुडन का काम भी करना है, ठीक है। और एक चीज और है, ये आपका round plug tool. Round plug, round plug मतलब दीवार में अगर मान लो छेद करके ग्रिप लगा के स्क्रू कसना है, ठीक है, तो ड्रिल मशीन से तो आप कर ही लोगे। अगर मान लो इलेक्ट्रिसिटी है ही नहीं, वहाँ नया मकान बन रहा है, वहाँ लाइट कनेक्शन आया ही नहीं, अभी लाइट कनेक्शन आने में आप file अगर लगा रखी है और वहाँ तो इलेक्ट्रिक सप्लाई ही नहीं है, तो आपको काम करना है तो कैसे करेंगे? तो फिर आपको ये ऐसे टूल काम में लेने पड़ेंगे, जैसे हैंड ड्रिल है तो हाथ से चलने वाली इलेक्ट्रिक काम आएगी नहीं क्योंकि वहाँ सप्लाई है ही नहीं। और अगर छोटा मोटा काम करना है, दीवार में खड्डा करना है या छोटा मतलब ग्रिप लगाना कि स्क्रू कसने के लिए, तो ये रोल प्लग टूल होगा। इसमें आगे ये बीट है और ये इसका होल्डर है। ये अगर बीट वगैरह टूट जाए तो आप चेंज कर सकते हैं, और होल्डर ये फिक्स रहेगा। ऐसे ही यूँ पकड़ के हथौड़े से मार के थोड़ा सा घुमाते जाएं इसको, फिर थोड़ा पटकें, फिर घुमाएं, फिर पटकें, ऐसे हथौड़ी से थोड़ी थोड़ी चोट लगाते रहना और घुमाते जाना है। हथौड़ी की चोट इस पर लगाती लगाते जाते हुए थोड़ा घुमाते जाना ताकि ये बीट वगैरह अंदर फंस नहीं जाए। धीरे से आप निकालो, फिर एक पीवीसी के जो ग्रिप आती है पीवीसी या वुडन की गिट्टी लगा के स्क्रू कस सकते हो। अब आगे भी अगर मान लो कोई लकड़ी का काम करना है, दो तीन लकड़ियाँ इकट्ठी करके आपको आर पार ड्रिल करना है, जैसे मान लो कोई मोटर वाइंडिंग कर रहे हैं तो उसका फर्मा आपको बनाना है, तो उसके लिए एक और ये टूल आता है सी क्लैंप। अगर दो पट्टी एक साथ करने हैं, दो पट्टे मिला के एक साथ आर पार ड्रिल करना है, दोनों पट्टियाँ हिले नहीं, तो इसके लिए क्लैंप, ये आकृति कैसी है, सी आकार की, तो सी क्लैंप, इसका नाम हो गया सी क्लैंप। तो औजार की पहचान भी आपको होनी चाहिए कि ये तो आपका सी क्लैंप हो गया। सी क्लैंप से आप दो पट्टी एक साथ मिला के और ड्रिल आप करके आपको जैसे मान लो वाइंडिंग का फर्मा वगैरह करना है, मोटर वाइंडिंग करने जाएँ तो फर्मा तो आपको हाथ से ही बनाना पड़ेगा कॉइल वगैरह बनाने के लिए, तो ये सी क्लैंप हो गया। अब <coughs> एक औजार आता है pipe cutter. पाइप को काटना है डायरेक्ट, कोई आरी वारी तो हेक्सा वगैरह देखिए क्या हेक्सा आरी है और वुडन सा जो देख रखी है आपने, हेक्सा जो लोहा काटने की जो आ रही है हेक्सा, और अगर मान लो हेक्सा नहीं है तो पाइप को सीधा काटना है तो ये pipe cutter हो गया, इसको pipe cutter, इसमें ये ब्लेड है, पाइप यहाँ बीच में रख दो ऐसे और इसको ऐसे थोड़ा टाइट करके और चारों ओर से इसको घुमाना पड़ेगा, ऐसे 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 घुमाओगे दो चार बार तो पाइप कट जाएगा। तो pipe cutter है, ट्यूब कटर है, छोटा होता है तो ट्यूब कटर आता है, जैसे आर एंड सी में काम ज़्यादा आता है इसका, रेफ्रिजरेशन एयर कंडीशन में जो पाइपलाइन होती है कैपिलरी ट्यूब, तो उसके लिए तो ये आपका हो गया pipe cutter, है ना।
एक होता है हैंड वाइस, जैसे मान लो ओवरहेड लाइन जैसे जा रही है, एल्यूमिनियम के जो लंबे तार जा रहे हैं उनको आपको मोड़ना है तो हाथ में पकड़ते ही वो फिसल रहा है, मोटा हैवी तार कौन सा, जो खंभों के ऊपर जो ओवरहेड लाइन रहती है ना, ओवरहेड लाइन का तार देखें, ऐसी एस आर कंडक्टर होता है, एल्यूमिनियम कंडक्टर, स्टील रेनफोर्स, अंदर एक स्टील का तार होता है टेंशन बढ़ाने के लिए। कोई तार वार टूट जाता है तो फिर उसको जॉइंट लगाना पड़ता है, तो मोड़ना पड़ता है, तो उस तार को अपन हाथ से नहीं मोड़ सकते, तो उसके लिए आपको हैंड वाइस चाहिए। जब तक ये वाइस में यूँ पकड़ के, जैसे हैंड वाइस में जब तार को यहाँ बीच में पकड़ लिया, उसको टाइट कर लिया और जैसा चाहे वैसा आप मोड़ सकते हो, तो ये वाइस में पकड़ करके फिर तार को मोड़ा जाता है। तो ये आपका हो गया हैंड वाइस, ठीक है। हैंड वाइस जो ओवरहेड लाइन में स्टील का कोई तार है उसको पकड़ के मोड़ना है, तो ये हो गया आपका। अब इसके अलावा कोई शीट मेटल, जैसे चद्दर का जो बॉक्स बनाने के लिए अभी थोड़ी देर बात करी मैंने, है, तो शीट काटने के लिए शीट कटर होते हैं। ये शीट कटर है, जैसे ये शीट काटने के लिए इसको स्निप बोलते हैं, स्निप। इसमें फिर दो वेराइटी के हैं, एक तो ये स्ट्रेट है, सीधा है, और एक ये मुड़ा हुआ है, इसका, इसको बोलते हैं स्निप बैंड, बैंड स्निप मतलब गोल। अगर मान लो कोई गोल चद्दर का टुकड़ा काटना है, गोल काटना है, डिस्क बनानी है कुछ, तो ये ऐसे यूँ गोल काटेंगे ऐसे, तो ये इसमें ये मुड़ा हुआ हिस्सा है तो ये गोल कटिंग होगी, और सीधा काटना है तो ये हो गया। तो ये स्निप हो गए, ये स्निप बैंड और स्निप स्ट्रेट, ठीक है। अब आगे एक औजार, अगर मान लो कोई मशीन है, ये मोटर जनरेटर सेट आपको बताया कि उसमें जो पुली वगैरह है, एक पुली मान लो ख़राब हो गई या टूट गई, आपको बाजार से दूसरी पुली लानी है, लगानी है। अब ऐसा तो है नहीं कि पूरी पूरी मोटर लेके जाएंगे इसमें फिट हो ऐसा, तो उसका नाप लेके दुकान वाले को बताना है या नाप लेके जाना, नाप लेना है। शाफ्ट का अगर नाप लेना है, मान लो जैसे मशीन की शाफ्ट का अगर नाप लेना है कि उसके ऊपर पुली लगानी है आपको, ठीक है, तो शाफ्ट कितनी मोटी है, तो उसके लिए ये caliper होता है। caliper, caliper मतलब ये आउटसाइड, ये दो वैरायटी के, आउटसाइड और इनसाइड। ये out side caliper है ना। माना कि कोई मशीन की जो शाफ्ट है, मान लो कोई मोटर की शाफ्ट है या इतना है, तो इसका डायमीटर कितना है ये नापना है इसका बाहर से, आउटसाइड से, तो आउटसाइड caliper इस प्रकार से काम करेगा। ये ये आउटसाइड caliper ऐसे ऐसे आपने नाप ले लिया ठीक है, इसका ये बराबर लेवल का नाप लेके, और ये नाप लेके आप जा सकते हैं कि नाप को ट्रांसफ़र करना है एक तरह से, क्योंकि ये मशीन तो आप ले नहीं जा सकते। अब बड़ी मोटर है, मोटर को कैसे लेके जाएंगे कि भाई इसके नाप में ये पुली फिट कर देना, इसमें ये पुली फिट करनी है, तो अब उसको नाप लेके जाना कि भाई इतनी मोटाई की ये शाफ्ट है हमारी, ये नाप आ गया कि भाई इतनी मोटाई की ये शाफ्ट है, माना कि ये शाफ्ट हो तो ये इस टाइप से ये, तो ये आउटसाइड caliper जो है वो शाफ्ट का नाप लेने के लिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका caliper आउटसाइड, ठीक है। एक होता है आपका इनसाइड caliper. अब आपने जो पुली में जो ड्रिल करवाया, बोरिंग करवा रखी है, वो कितना गहरा है जो इनसाइड, मतलब उसके अंदर खड्डा कितना है, बोरिंग कितना कर रखा है, इनसाइड caliper, इनसाइड अंदर का, अंदर का अगर आपको नाप लेना है, अंदर अंदर जो ड्रिल का, तो फिर ये इसको ऐसे अंदर ले करके और इसके अंदर का जो नाप लेना है अंदर गहराई में, तो ये अंदर का नाप लेने के लिए इनसाइड caliper, ये आपका हो गया आपका इनसाइड caliper. ये इनसाइड caliper में क्या होगा, इसकी ये दो दो जो टांगे हैं इसकी ये ऐसे उभरी हुई है, और ये इन दोनों का जो नाप होगा, ये इनसाइड caliper है, तो इसका जो नाप है ये अंदर का जो बोर का जो नाप है, बोर किया हुआ, वो तो कपलिंग जो हो गया, कपलिंग में ये बोर किया हुआ है, तो ये इनसाइड caliper ये हो गया। एक और होता है, अगर बराबर बराबर नाप लेने हैं चार हिस्से, मान लो गोल आपकी पुली है, उसमें चारों छेद बराबर बराबर डिस्टेंस पे करने हैं, तो divider, डिवाइड करना मतलब भाग लगाना, जैसे पूरा सर्कल आ गया उसमें बराबर बराबर मात्रा में, तो ये आपका हो गया divider, जिसमें कोई मुड़ा हुआ हिस्सा नहीं है, ना तो बाहर है ना अंदर है, ये दोनों पॉइंटेड है, ठीक है। तो ये आपका हो गया आप divider, मतलब डिवाइड करके ये इतना इतना डिवाइड के बराबर बराबर डिस्टेंस पे इतने इतने भाग कर लो, तो ये आपका हो गया divider. चित्र ध्यान में रखना है, एग्जाम में अगर आ जाए ऐसा आपको चित्र बनाना है, divider का चित्र बनाना तो ये outside caliper, outside caliper कहा तो इस टाइप का बनाना है आपको आउटसाइड caliper. ड्राइंग में ये चित्र ध्यान में रखना है, हालांकि बुक में आपको दे रखा है, लेकिन फिर भी ये आपको फिजिकली दिखा दिया कि ये आपका आउटसाइड caliper हो गया। इनसाइड caliper है तो इनसाइड में ये दोनों मुंह जो आपके थोड़े से ऐसे बनाना है, तो ये आपका इनसाइड caliper हो गया और divider हो गया, ठीक है। अब अगला एक, एक और है, पाइप में चूड़ियाँ बनानी है, conduit die, बाहर चूड़ियाँ बनाते हैं तो ये डाई, जैसे ये इसका हैंडल है, इसमें जैसे ये चूड़ियाँ बनी हुई है, ठीक है ना, तो कंड्यूट पाइप के ऊपर आपको चूड़ी बनानी है तो ये डाई है, इसमें आपको ये हैंडल हैंडल लगा के रखना है और इसको आपको ये कंड्यूट डाई है, पाइप यहाँ से जाएगा ऐसे, और इसको ऐसे डायरेक्शन में ऐसे घुमाते रहना है, इसको ऐसे दोनों हाथ से पकड़ के, ये हैंडल है, दोनों हाथ से पकड़ के इसको ऐसे घुमाना है, इसको ऐसे ऐसे घुमाना है, थोड़ा सा क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज, ताकि वो मटेरियल कटता जाएगा। फिर थोड़ा सा और आगे एक चूड़ी बनाओ, फिर दो चूड़ी बनाओ, तीन चूड़ी, ऐसे करते करते आपको एक साथ ऐसा नहीं कि पूरा का पूरा टाइट कसते हुए जाओ, नहीं तो अंदर की डाई ये टूट जाएगी। और चूड़ी बनाते समय इसमें थोड़ा कूलेंट के लिए थोड़ा ऑयल वगैरह डालते रहना है, ताकि इसके जो डाई है ये ख़राब नहीं हो। डाई इसके अंदर है, जो आप पाइप काम में लेते हैं वो डाई आप चेंज कर सकते हैं, और वो डाई भी अलग अलग, ये आधा इंची है, एक इंच, पौन इंची, एक इंची ऐसे, तो ये यहाँ से ऐसे अलग हो जाएगी। बता दूँ मैं अलग, जब आपका पाइप, पाइप का जो प्रैक्टिस होगी उस समय इसको खोल के ये डाई जो आगे लगा रखी है ये आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। Conduit pipe die, conduit die, conduit pipe die, die set. Die मतलब वो ऐसा नहीं कि वो बाला में लगाने की डाई वो नहीं है, ये चूड़ी बनाने के लिए डाई है। ये बाहर चूड़ियाँ बनाने के लिए, किसी पाइप में बाहर की ओर चूड़ियाँ बनाने के लिए। और अगर मान लो अंदर चूड़ी बनानी है, किसी मेटल के अंदर अंदर की साइड चूड़ियाँ बनानी है, तो उसमें टैप सेट काम आता है, इंटरनल चूड़ी बनानी हो तो। अभी तो ये तो बहुत मोटी चूड़ियाँ हैं, अगर मान लो अंदर की साइड चूड़ी बनानी है तो वो टैप सेट आता है अलग। अभी वो टैप सेट अपने पास में है नहीं, वो तो छोटे ड्रिल करके टैप करके अंदर की ओर चूड़ी बनानी है तो वो टैप काम आता है, और जिसको बाहर की चूड़ियाँ बनानी है तो डाई काम में लेते हैं। तो टैप एंड डाई सेट दोनों होते हैं, तो टैप और डाई, तो ये तो थ्रेडिंग करने के लिए काम आता है। लगभग ये मैक्सिमम औजार आपको बता दिए हैं। और इसके अलावा कुछ औजार जैसे मान लो समय समय पे चेंज होते रहते हैं, और मल्टीपर्पज़ भी कुछ टूल्स वगैरह मिलते हैं मार्केट में। देखा होगा कि आपकी ये ड्रिल मशीन भी है ना, ड्रिल के साथ जो है वो अलग स्क्रू ड्राइवर के सेट भी आते हैं, और एलन की बोल्ट भी आते हैं, ऐसा कुछ सेट भी आते हैं अलग अलग। तो ये एक जनरल मतलब मार्केट में आते रहेंगे तो फिर वो आप उसका चलन करते रहें। अभी फ़िलहाल अपने electrician के लिए तो मोटे मोटे जो हैं आपको औजार ये बता ही दिए, ठीक है। अब इन औजारों का उपयोग आपको सही ढंग से करना है तो ही आप स्किल कारीगर बन सकते हैं। तो आपको स्किल कारीगर करने के लिए इन औजारों का उपयोग आपको करते रहना है, और मैक्सिमम जो औजार हैं तो उसका आप उपयोग कर ही रहे हैं।